आहें आपकी एडिया कितनी ही फटी होई हो एकदम ही नरम मुलायम हो जाएंगी दोस्तों अगर आपने इस नुस्खे को साथ दिन आजमा लिया तो पूरी सर्दियों में आपकी एडिया एकदम स्मुथ और मुलायम बनी रहेंगी अगर आपने ये एक बार लगा लिया तो द जगे पे आपको आसानी से मिलने वाली है बस आप एक बार बना कर रख लें और पूरी सर्दियों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अगर एडिया ज़्यादा फटी हुई हैं तो उन्हें ठीक करने के लिए आप इसे लगा सकते हैं और अगर एडिया नए फटी होई है, सिर्फ जो स्कीन है वो आर्डशी हो गई है, तो भी आप अपनी एडियों को नरब मुलाइम बनाए रखने के लिए, एकदम जैसे बच्चों की एडिया होती है ना, उस तरे की स्कीन हो जाती है एडियों की दोस्तों, एकदम ही सोफ्ट, तो आप जो ही इस नुस्खी को बना कर रख सकते हों, तो यहां पे आप देख रहे हैं ना, यह अमारे पास है दोस्तों, चमपा के फूल, इसको चमपा चमेली वगेरा बोलते हैं, उसके फूल है, कहीं भी गारडन में आसानी से मिल जाते हैं, और आपको सिर्फ थोड़े से एक मुठी फूल लगेंगे, और नुस्खा कम से कम मैने बर के लिए आप बना कर तयार कर लेंगे, जैसे आप लोशन और क्रीम वगेरा लगाते हैं, इसी तरीके से आपको ये अपलाई करना है, बस वीडियो में आप बने रहना, कैसे क्या सावदानिया आपको रखनी हैं, आगे सारी चीजे बताऊंगे, कैसे लगाना है, किस टाइम लगाना है, ये जो फूल है ना, अगर आपको लगे, इनके उपर दूल मिटी वगेरा है, तो आप इने दो कर साप करके ले सकते हो, लेकिन मेरे या बारिस हुई थी, तो एकदम ही साप सुत्रे फूल जो है, आमें ये मिले हैं, इनको दोने की जरूरत नहीं है, तो आमने एक मुठी फ तरीके मैंने आपको बताए हैं, जो आसान लगे, आप आज मा सकते हो, इनको दर्दरा सा कूट लेना है, एकदम बारिक पेस्ट नहीं बनाना है, और बारिक पेस्ट अगर जार के अंदर बन भी जाता है मिक्सर में, तो कोई दिक्कत भी नहीं है, आप उसका भी इस्तेमाल आसानी से कर सकते हो, ये देखिए, इस तरह से अमने इनको कूट लिया है, ये जो फूल होते हैं, इनकी स्मेल करने से दोस्तों, सर का दर्द ठीक हो जाता है, इनको अगर आप मसल कर किसी गाओ पे लगा लेते हैं, तो गाओ बर जाते हैं, बहुती ज़्यादा फायदे कोई भी बरतन का इस्तिमाल याँ पे कर ले, और दूसरी चीज जो लेंगे वो लेना है आपको याँ पे नारियल का तेल, जो इसमें आमें लगने वाला है, नारियल का तेल आपको याँ पे ले लेना है, इसमें आप सरसों अगेरा का तेल ना डाले, नारियल के तेल का ही इस्तेमाल करें, तो नारियल का तेल जो है, मैं यहां पे यह थोड़ा सा बना रही हूँ, अगर किसी की एडिया फटी होई है, तो आप थोड़े से फूल भी जादा ले लें, और नारियल का तेल भी जादा ले लें, मैं यहां पे कम आपको बना कर दिखा रही हूँ, तो इस तया हुआ है यानि कि लिक्वीड है तो आप यहां पे कम से कम पांच चमच जो है नारियल का तेल ढाल लेना अंदाजे से पांच चमच की जितना और फिर इनको अच्छे से मिला लेना मिलाने के बाद में जैसे मैंने बताया आप चादा भी बना कर रख सकते हो इसको का भी नहीं था फूल को कोट करिये मिलाने वाला दोस्तों बहुत जल्दी बनकर तयार होता है और पूरी सरदियों के लिए आप इसे एक बार ही बना कर रख सकते हो यानि कि 50 क्राम ओयल में अगर आपने बना लिया तो पूरी सरदिया निकल जाएंगी क्योंकि यह जो नु पैर बहुत ज्यादा खराब हो जाते हैं तो आप यह बना कर रख लेना बहुत ज्यादा फायदे मंद है दोस्तों जैसे ही आपको लगे यह फूल आमने इसके अंदर डाले ही यह अलके से ब्राउन हो गए हैं कोई-कोई सफेद से बचे हैं बस इतना ही आपको जो है इसको पका कर तयार करना है बाकी का यह जो है अपने आप गर्मी से पक जाएगा अब यह बहुत ज्यादा गरम है तो दिरे दिरे इसी की गर्मी से यह पक जाएगा अब इसको इसी तरीके से थोड़ी सी देर छोड़ देंगे इतनी देर नहीं कि यह एकदम ठंडा हो जाए नहीं जब तक अलका सा गरम रहेगा और ये जो नारियल का तेल दिख रहा है आपके अंदर ये दिखता रहेगा अगर ये जम गया तो आपको दो बारा इसको गरम करना पड़ेगा जब इसका टेंप्रेचर थोड़ा सा कम हो जाए ना तो आपको क्या करना है इस तरह की कोई भी एक डबी ले लेनी है या आप कांच का जार भी ले सकते हो उसके अंदर आपको ये चान कर लेना है जितना भी ये इसके अंदर फूल का माटेरियल अमने डाला था वो पूरा अपनी एडियों के मसाज कर सकते हो क्योंकि थोड़ा जो ओल है वो इसके अंदर रह जाता है तो आप उसे भी वेश्ट ना करें रख ले और जैसे शाम होती है शाम के समय आपको ये नुस्खा आजमाना है रो जाना तो नुस्खा किस तरीके से आजमाएंगे सबसे पहले तो आप क्या करें जिनके पैर बहुत ज्यादा एडिया फट गई है खराब हो गई है कई बार आपने देखा होगा जिनकी एडिया फट जाती है वो थोड़ी उपर से दिखने में भी खराब सी हो जाती है अजीब सा कलर हो जाता है तो आप पहले पैरों को अच्छे से साफ करना जिनको ये दिक्कत है जिनके साफ है उनको तो कोई दिक्कत नहीं थोड़ा साल का फुलका दो लेंगे तो भी चलेगा लेकिन जिनकी एडिया खराब उनको अच्छे से मसल कर दोना है रगड कर दोना है ब्रस के साथ में जो एडिया रगडने का ब्रस बगेरा आता है न वो लेकर उसको अच्छे से रगड कर दोना आपकी एडिया एकदम ठीक हो जाएंगे आप पिल्कुल भी टैंसल ना करें कि जब रगड़ेंगे तो ओर ज्यादा फटेंगी नहीं अगर आपको दर्द नहीं है ज्यादा दो सकते हैं आप उतना सैन कर सकते हैं अच्छे से दोन और उसके बाद में तुरंट आपको जैसे अमने ये क्रीम बनाई है आप ये समझे इसको लगाना और पहले दिन तो जैसे ये फूल में है थोड़ा वो तेल इसके अंदर तो ये ही मसल लेना एडियों पे अच्छे से और फिर आपको लगे तेल जादा है तो आप जो है कप अच्छन के कपड़े से पुश कते विए खराब जो कपड़ा रहता है गर में पुराने कपड़े रहते हैं उसको बना ले आप एक कपड़ा और रोजाना मसाज करने के बाद में एक्स्ट्रा ओ Eli जो रहता है उसको आप उसके साथ पूश सकते जिससे आपकी कपड़े खरा पांस साथ मिनेट इसे लगा कर मसाज करना है अच्छे से एडियों की आच से खुद कर सकते हो ये काम आप अच्छे से मसाज करना फिर बाद में आपको लगे एक्स्ट्रा ओइल है तो किसी भी कपड़े से आप उसे पहुंच देना लेकिन द्यान ये रखना दोस्तों यहां मैं आपको ये लगा कर बता रही हूं सिर्फ आपको बिल्कुल भी नहीं लगाना है उपर की जो स्कीन है पैरों की या आतों की बाकी स्कीन पे आपको ये नहीं लगाना है ये आप सावदानी रखना वैसे अगर थोड़ी बहुत लग जाती है तो इस ते कोई नुकसान नह होता है लेकिन ये जो है ना इस पेशल एडियों के लिए हैं एडियों के जो फटे हुए बड़े-बड़े धरार दिखते हैं तूरंत बर जाते हैं तो लगातार आप मैने बर्तका आज मा सकते हो इसे साथ दिन में ही आपको फरक नजर आ जाएगा ये था हमारा आज का नुस्खा अगर आपको पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर कमेट और चैनल पर पहली बार आएगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद